हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज मैं सूरदास जी के एक पद को लेकर उपस्थित हूँ। यह एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। एक छात्र ने मुझसे अनुरोध किया था कि मैं इस पद का अर्थ और विशेष समझाऊं, यानी इस पद की व्याख्या प्रस्तुत करूं। तो चलिए सबसे पहले मैं इस पद को पढ़कर सुनाती हूँ। गिरिजनि गिरै स्याम के करते, करत विचार सबे ब्रजवासी, भय उपजत अति उरते। लै लै लकुट ग्वाल सब धाई, करत सहाय जू तुरतै। यह अति प्रबल श्याम अति कोमल, रब की रब की हर बरते। सप्त दिवस कर परत गिरिधारियो, थक्यो अंबर तै।
बरसी।
गोपी ग्वाल नंद सुत राखियो, मेघधार जलधर तै। जमलार्जुन दोऊ सुत कुबेर के, तेऊ उखारे जर तै। सूरदास प्रभु इंद्र गर्भ हरि, ब्रज राखियो कर बर तै। तो अब चलिए सबसे पहले मैं कठिन शब्द के अर्थ को बतला दूँ। इस पद को कवि सूरदास जी ने ब्रजभाषा में लिखा है, इसलिए मेरा यह प्रयास है कि मैं अधिक से अधिक शब्दों के अर्थ को आपके समक्ष प्रस्तुत कर सकूं, ताकि आप जब कभी भी इस पद को पढ़ें तो पंक्ति के अर्थ को समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए आरंभ कर रही हूँ। कठिन शब्दों के अर्थ। गिरी यानी पर्वत, तो पर्वत यहाँ कौन सा पर्वत है? गोवर्धन पर्वत है। जनी मने जैसे, श्याम श्री कृष्ण को कहा गया है। कर यानी हाथ, तय मतलब में, करत यानी करना, सबे मने सभी, ब्रजवासी यानी ब्रज के निवासी, भय यानी डर, उपजत यानी उत्पन्न होना, अति मतलब बहुत ज़्यादा, ऊर यानी हृदय, लय लय मतलब लेकर, लकुट यानी लाठी, धाई मतलब आया, सहाय मतलब सहायता, तुरतय माने तुरंत जल्दी, प्रबल, प्रबल का अर्थ है कठोर और भारी, रबकी रबकी यानी उछल उछल कर, हरबर यानी हड़बड़, सप्त दिवस यानी सात दिन, धरियो मतलब धारण करना, बरसी मने बरस कर, थकियो मने थक जाना, अंबर यहाँ पर आकाश है अर्थ, लेकिन आकाश में क्या होते हैं? बादल होते हैं। यहाँ पर हम अंबर से इसका अर्थ आकाश और आकाश में रहने वाले बादल। नंदसुत यानी नंद बाबा के पुत्र कौन है? श्री कृष्ण। मेघधार यानी जल की धारा, क्योंकि जल कहाँ से आती है? मेघ से आती है। जलधर यानी बादल। जमलार्जुन, देखिए यमल और अर्जुन, ये दो पेड़ का नाम है, यमल और अर्जुन, दो मतलब दोनों।
सुत यानी पुत्र, कुबेर यक्षराज को कहा गया है। कुबेर यक्षराज, कुबेर तेऊ मने उसे, उखारे मने उखाड़ना, जर यानी जड़ प्रभु श्री कृष्ण को कहा गया है। गर्व यानी घमंड, अहंकार, हरि मतलब हरण करना, समाप्त कर देना। तो अब चलिए मैं इस पद का विशेष बतलाती हूँ, फिर मैं प्रत्येक पंक्ति की व्याख्या करूँगी। इस पद का प्रसंग यह है कि श्री कृष्ण भगवान ने गोकुल को इंद्र के प्रकोप से बचाने के लिए अपने कनिष्ठा उंगली में गोवर्धन पर्वत को धारण कर लिया था। इंद्र का प्रकोप यानी इंद्र किसके देवता है? वर्षा के देवता हैं। यानी इतनी वर्षा, इतनी वर्षा उन्होंने ब्रज में की कि सात दिनों तक उस वर्षा में मानो पूरा ब्रज जलमग्न हो गया। लेकिन इसके बावजूद श्री कृष्ण ने गोकुलवासियों की रक्षा की और उन्होंने रक्षा करने के लिए क्या किया? अपनी कनिष्ठा उंगली में गोवर्धन पर्वत को उठा लिया। जैसे हम लोग वर्षा में बचने के लिए क्या करते हैं? छाता का प्रयोग करते हैं। मानो उन्होंने अपनी उंगली में गोवर्धन पर्वत को एक छाता के तरह धारण कर लिया और जिसके शरण में सभी गोकुलवासी आ गए। और इस प्रकार से गोकुल में रहने वाले सभी ग्वालों, वहाँ के जितने गायें थीं, यानी वहाँ के जान माल की रक्षा हुई। तो देखिए पंक्ति का अर्थ। गिरिजनी गिरै श्याम के करते। जब श्री कृष्ण भगवान ने अपनी कनिष्ठा उंगली में गिरी यानी गोवर्धन पर्वत को धारण कर लिया तो कैसा प्रतीत होता है? तो उसके बारे में सूरदास जी लिखते हैं, गिरिजनी गिरे श्याम के करते, ऐसा लगा कि मानो पर्वत जो है यानी गोवर्धन पर्वत श्री कृष्ण के कर में आ गिरा हो, क्योंकि उसने अपने हाथ की कनिष्ठा उंगली में गोवर्धन पर्वत को उठाया है, इसलिए ऐसा लग रहा है कि मानो गोवर्धन पर्वत जो है श्री कृष्ण के कर यानी हाथ पे आके गिरा हो। करत विचार सबे ब्रजवासी भय उपजत अति उर्ते। और यह देखकर श्री कृष्ण भगवान ने अपने हाथों में यानी अपने हाथ की कनिष्ठा उंगली में जब गोवर्धन पर्वत को धारण कर लिया तो यह देखकर सभी ब्रजवासी, गोकुल में रहने वाले सभी लोग क्या हुए? विचार करने लगे, सोचने लगे, बहुत सी बातें कहने लगी कि कैसे ये संभव हो गया, क्योंकि उस समय भगवान श्री कृष्ण जो थे वो बालक श्री कृष्ण थे। तो सभी गोकुलवासी जो हैं विचार करने लगे, सोचने लगे, चिंता में पड़ गए। भय उपजत अति उर्ते, और सबके हृदय में, उर यानी हृदय में भय उपजत यानी डर उत्पन्न होने लगा, सब भयभीत हो गए।
ले ले लकुट ग्वाल सब धाये, करत सहाय जू तुरतै। जब गोकुलवासियों ने देखा कि श्री कृष्ण ने अपने कनिष्ठा उंगली में गोवर्धन पर्वत को धारण कर लिया है तो सभी लोग श्री कृष्ण की सहायता करने के लिए दौड़ पड़े। सभी लोग अपने हाथों में लाठी लेकर, यानी ग्वालों के पास क्या होता है, गाय चराने जाते हैं तो उनके हाथ में एक लाठी होती है, तो सभी ग्वालों के पास एक एक लाठी है। वे सभी लाठी लेकर के क्या करते हैं, श्री कृष्ण की सहायता करने के लिए दौड़ पड़ते हैं। ले ले लकुट ग्वाल सब धाये, सभी ग्वाले अपने हाथों में लाठी को लेकर आए। करत सहाय जू तुरते, और तुरंत उनकी सहायता करने लगे। यानी किसकी सहायता करने लगे? श्री कृष्ण की सहायता करने लगे। क्योंकि सभी क्या देख रहे हैं कि इतना छोटा सा बालक है और उसने इतने विशाल पर्वत को अपनी कनिष्ठा उंगली में धारण कर लिया है। यह देखकर सबके मन में भय उत्पन्न होता है और सभी श्री कृष्ण की सहायता करने के लिए लाठी लेकर के वहाँ पर तुरंत उपस्थित हो जाते हैं। यह अति प्रबल श्याम अति कोमल, रब की रब की हर बरती। अब क्या होता है देखिए, गोकुलवासी देखते हैं कि ये पर्वत कैसा है, प्रबल है, मतलब कठोर है, भारी है, लेकिन श्री कृष्ण अत्यंत कोमल हैं। तो श्री कृष्ण कोमल कैसे हैं? क्योंकि वो श्री कृष्ण जो है वो बाल श्री कृष्ण हैं। इसीलिए सभी ग्वालवासी भयभीत हो उठते हैं कि कैसे एक कोमल बालक ने अपनी कनिष्ठा उंगली में इतने प्रबल, इतने विशाल, इतने भारी पर्वत को उठा लिया है। और इसीलिए क्या होता है, रब की रब की हड़बड़ती, सभी लोग उछल उछल करके क्या कर रहे हैं, हड़बड़ा रहे हैं और उनकी सहायता करना चाहते हैं कि इतने छोटे से बालक श्री कृष्ण ने किस प्रकार अपनी कनिष्ठा उंगली में विशाल पर्वत को धारण कर लिया है। और इसीलिए वे सभी सहायता करने के लिए तुरंत वहाँ पर उपस्थित हो जाते हैं। अब देखिए, सप्त दिवस कर पर गिरिधारियो बरसी थकियो अंबरती। और इंद्र का प्रकोप कितने दिनों तक चलता है? सात दिनों तक, सप्त दिवस यानी सात दिनों तक घनघोर वर्षा होती है। और इस प्रकार श्री कृष्ण जो है सात दिन तक अपने कर में यानी अपने हाथ में इस पर्वत को धारण किए रहते हैं। और वर्षा होते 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 क्या होता है, अंत में बादल जो है थक जाता है। बरसी थकियो अंबरती, यानी आसमान थक गया, जल बरसा बरसा करके थक गया। सात दिनों तक लगातार वर्षा होती है, लेकिन श्री कृष्ण जो है अपने हाथों में सात दिनों तक उस गोवर्धन पर्वत को एक जैसा धारण किए रहते हैं। अर्थात आसमान जो है जल बरसा बरसा करके थक गया है, यानी इंद्र भगवान भी थक गए।
गोपी ग्वाल नंद सुत राखियो मेघ धार जल धरते। और इस प्रकार नंद सुत यानी नंद बाबा के पुत्र श्री कृष्ण ने क्या किया है? गोपी और ग्वालों की रक्षा की है। किससे रक्षा की है? वर्षा से, जल की धारा से। मेघ धार जल धरते यानी जलधर यानी बादलों से बरसने वाली जल की जो धारा है उससे श्री कृष्ण ने गोपियों और ग्वालों की रक्षा की, उनके प्राणों की रक्षा की, पूरे ब्रज की रक्षा की। श्री कृष्ण भगवान ने सात दिनों तक अपने हाथ में गोवर्धन पर्वत को धारण किए रखा और इंद्र के प्रकोप से पूरे ब्रज की रक्षा की। जमलार्जुन दो सुत कुबेर के तेउ उखारे जरते। यहाँ पर सूरदास जी ने श्री कृष्ण के एक अन्य शक्ति, उनके सामर्थ्य का वर्णन करते हुए बताते हैं कि श्री कृष्ण ने सिर्फ गोवर्धन पर्वत को ही अपने हाथ में उठा लिया है, ये तो एक बात है, लेकिन उन्होंने बचपन से ही अपनी शक्ति, अपनी क्षमता, अपनी योग्यता का परिचय दिया है। उन्होंने क्या किया था बचपन में? दो पेड़, यमल और अर्जुन, ये दो पेड़ को जड़ से उखाड़ दिया था। जमलार्जुन दो सुत कुबेर के तेव उखारे जरते, यानी जमलार्जुन दो पेड़ हैं, उसे उन्होंने क्या किया था? उखारे जड़ से, जड़ से उखाड़ा था। तो जमलार्जुन कौन है, इसकी भी एक कहानी है कि जमलार्जुन जो हैं वो यक्षराज कुबेर के दो पुत्र हैं। यमल और अर्जुन जो दो पेड़ हैं, दरअसल ये दोनों यक्षराज कुबेर के पुत्र हैं। किसी के अभिशाप के कारण यानी अभिशापित होकर के इन्होंने पेड़ के रूप में जन्म लिया था और श्री कृष्ण के कारण ही इन दोनों की मुक्ति संभव हुई। तो जब माता यशोदा ने गोपियों के शिकायत करने पर श्री कृष्ण को क्या किया था, उखल से बांध दिया था, तो वे क्या किए थे, वो ओखल को लेकर के बाहर निकले और उसी तरह से वे चलते हुए क्या करते हैं, दो पेड़ के बीच अपनी उखल में बंधी हुई रस्सी को फंसा करके वो खींचते हैं, जिससे क्या होता है, उस उखल दोनों पेड़ में अटक जाता है और दोनों पेड़ ही जो है जड़ से उखड़ जाता है। तो जब दोनों पेड़ जड़ से उखड़ जाते हैं यानी उनकी मुक्ति हो जाती है। तो कुबेर के दोनों पुत्र का जो वास्तविक नाम था वह था नल कुबेर और मणिग्रीव। जब उनको अभिशाप मिला और वे जब पेड़ के रूप में जन्म लिए या पेड़ का रूप धारण किया, तब उनका नाम हो गया यमल और अर्जुन। तो श्री कृष्ण ने अपनी क्षमता, अपनी शक्ति का परिचय बचपन में ही दे दिया था। यहाँ पर सूरदास जी ने श्री कृष्ण की शक्ति के बारे में यहाँ पर बतलाया है कि श्री कृष्ण भले ही देखने में कोमल हो, लेकिन वे शक्ति संपन्न हैं, वे ईश्वर के अवतार हैं, वे तो स्वयं भगवान विष्णु के अवतार हैं। तो उनमें इतनी क्षमता है, इतनी सामर्थ्य है कि उन्होंने बड़ी ही आसानी पूर्वक क्या किया, गोवर्धन पर्वत को अपने हाथ में उठा लिया। सूरदास प्रभु इंद्र गर्व हरि, ब्रज राखियो कर बरते। और इस प्रकार सूरदास जी कहते हैं कि प्रभु यानी श्री कृष्ण जी ने क्या किया, इंद्र के घमंड को, इंद्र के गर्व को क्या किया, हमेशा के लिए चूर कर दिया। हरि मतलब हरण कर लिया, नष्ट कर दिया, हर लिया। बालक श्री कृष्ण ने इंद्र के अभिमान को, इंद्र के अहंकार को हमेशा के लिए समाप्त कर दिया। कैसे किया? ब्रज राखियो कर बरते, अपने हाथों से में गोवर्धन पर्वत को उठा करके ब्रज की रक्षा भी की और इंद्र के अभिमान को चकनाचूर कर दिया। तो ये है इस पद का अर्थ। अब चलिए मैं इसका विशेष बतला देती हूँ। विशेष पहला, प्रस्तुत पद में कवि सूरदास ने उस घटना का सुंदर वर्णन किया है जब देव इंद्र के प्रकोप से ब्रज को बचाने के लिए श्री कृष्ण ने अपने कनिष्ठा उंगली में गोवर्धन पर्वत को उठा लिया था। इस पर्वत के शरण में आकर सभी गोकुलवासियों की रक्षा हुई। दूसरा, गोवर्धन पर्वत को कनिष्ठा उंगली में धारण करने के कारण ही श्री कृष्ण को गिरिधारी के नाम से संबोधित किया जाता है। यानी हम लोग श्री कृष्ण भगवान के बहुत से नाम को जानते हैं। मक्खन चोरी करने के कारण उनका नाम क्या था? माखन चोर है। मुरली धारण करने के कारण मुरलीधर है। और इसी प्रकार गोवर्धन पर्वत को अपने हाथ के कनिष्ठा उंगली में धारण करने के कारण इनका नाम गिरिधारी भी है। तो इस प्रकार श्री कृष्ण के बहुत से नाम हैं। एक नाम रणछोड़ भी है। तो ये रणछोड़ का अर्थ क्या है? युद्ध के मैदान को छोड़कर भागना। तो इस तरह से श्री कृष्ण के विविध नाम हैं और प्रत्येक नाम करण के पीछे एक कारण भी अवश्य है। तीसरा देखिए, कवि सूरदास जी श्री कृष्ण के शक्ति सामर्थ्य को इस रूप में वर्णित किया है कि उन्होंने दो पेड़ यमलार्जुन को जड़ से उखाड़कर यमल और अर्जुन को साप मुक्त किया। यानी दो पेड़ को उखाड़ा एक साथ और दोनों को साप मुक्त किया। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि यक्षराज कुबेर के दो पुत्र थे, एक थे नल कुबेर और दूसरा था मणिग्रीव। किसी के साप के कारण ये दोनों पेड़ के रूप में जन्म ग्रहण करते हैं, यानी पेड़ का रूप धारण कर लेते हैं और इनको इस साप से मुक्ति बालक श्री कृष्ण ने दिलाई। चौथा, लय लय और रबकी रबकी में शब्दों की आवृत्ति है। तो शब्दों की आवृत्ति से आप सभी जानते हैं पुनरुक्ति अलंकार होता है और ये पद की सुंदरता को भी बढ़ा देता है। पांचवा, प्रस्तुत पद की काव्य भाषा ब्रज है। छठा, प्रमुख गुण माधुर्य है।
इसके साथ ही साथ संगीतात्मकता भी इस पद की एक विशेषता है, इसे भी आप लिख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज इस पद का अर्थ मैंने जिस तरह से आप लोगों को समझाया है यह आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो तो मुझे कमेंट अवश्य करें, वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर तो ज़रूर करें और जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।